असलाम अलेकुम मेरा नाम हक नमाज है और आप देख रहे हैं ग्रीन लाइन प्रॉपर्टी चैनल आज मैं आपको विजिट करवामगा टी एचे फेज 11 ड्रहपर सेक्टर ट्रू का अंडर्ग्राउंड वला एरिया जिस मेरे पीछे आप देख रहे हैं गेट नमबर 3 है ये M और N के दर्मयान में आता है हमारे Left साइट पे M-Block है और राइट साइट में हमारे N-Block है ये इसका Main Road है, में इसका Main Entrance है सामने ही रहा है इस चीजिक है पे अनड बॉलॉक आ जाता है ये सारा इसका एम बॉलॉक का कमर्शिल एडिया है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सबस्क्राइब करते और बेल आइकन को प्रेस करतें और वीडियो लोगों आखिर तक देखें यह मारे लेफ्ट साइट एम ब्लॉक है अब हम यह एम ब्लॉक में एंटर हो जाएंगे यह 50 फिट रोड है इसमें जो बाकी रोड हैं 30 फूट रोड है यह मेन इसका 50 फिट रोड है यह हमारे सारे साइटों पे कमर्शिल प्लॉट्स हैं यहां घर भी काफी बने हैं यह गर फोर सेल है और इसके साथ यह वाला घर भी फोर सेल है इसकी डिमान एक करोड ब्यालिस लाग है जो कि काफी मुनासिब है यहां पे 50 फिट फूट के उपर 5 मुना के जो रेट है यह तकरीबबं 75 लाग से 80 लाग के दरमियान है और इसकी बैक साइट पे जो है यह तकरीबबं 65 से 70 के दरमियान है जैसे जैसे हम ड्रेन की तरफ जाते जाएंगे तो यहां पे रेट 50 लाग तक आ जाएगा 55 से 50 से 55 के दरमियान एंड पे आ जाएगा इसी तरह इस एम ब्लॉक में इसका सेक्टर टू का ग्रेवियार्ड भी आ जाते हैं एंड पे ड्रेन के साथ यहां पे भी कंस्रक्शन काफी तेजी से हो रही है इन्वेस्टमेंट करने के लिए भी MNP ब्लॉक्स अंडर ग्राउंड इलेक्रिसिटी काफी अच्छे ब्लॉक्स हैं यहां पे सिर्फ गैस नहीं है जिसकी मैसे यहां पे लोगों की मुवमेंट काफी कम है अगर यहां प का रेट काफी ज्यादा हो जाएगा और यहां पे अबादी भी काफी ज्यादा हो जाएगी यह सारा M ब्लॉक है इसमें काफी घर बन चुके मैं तक्रीबन एक साल बाद यहां पे 50 परसंट घर बन चुके होंगे यहां से हम लेट हो जाएंगे 50 फिट रोड पे यह सामने जो टैंकी नज़र आ रही है यह N ब्लॉक की है इसके साथ इसका में पार्क है यह हम यहां से राइट होंगे तो सीधा इसका गेट नमबर 3 आ जाएगा यह हमारे लेट साइट पर यह सारा N ब्लॉक है यहां पे जो प्राइसेज हैं यह तकरिब में इस एडिया में शुरू हो जो 50 फिट रोड से पहले वाला एडिया है यहां पे 228 नमबर है 56 नमबर है और भी काफी प्लॉट्स हैं यह तकरिबन 70 लाग से लेकर 75 लाग के दर्मियान इनकी डिमांड है ठीक है इसके इलावा यहां पे यह कमर्शिल एडिया भी है CCA2 कमर्शिल एडिया में यहां पे प्लॉट्स तकरिबन सवा दो क्रोड से लेकर सारे तीन क्रोड सवा तीन क्रोड तक मिल जाता है यह इसका में बुलेवार्ड आ गया है जो कि गेड नमबर दो से एंटर होता है यहां पे हमारे लेफ्ट साइट पे यह सारा एंड बॉलॉक है और राइट साइट पे हमारे पी बॉलॉक आ जाता है यहां पे लेफ्ट साइट पे जो जगा छोड़ी गई है यह इसकी जाम्य मस्जिद के लिए जगा छोड़ी गई है यहाँ फिसकी माश्चत बनेगी यहां से हम सीधा जाएंगे तो एंट पर जाके हमारे माउंटरिया आ जाएगी हडियारा ट्रेन वाली यह सारा एं भॉलॉक है यहां से हम लेफ्ट होंगे तो एं भॉलॉक की आखरी गली में चले जाएंगे यहां पे एंड ब्लॉक के जो आखरी कली है यहां पे रेट जो है यह तक्रीबन 47-48 लाग है और इसकी बैक साइट पर जो रेट है यह तक्रीबन 51-52 लाग में प्लॉट मिल जाता है पांच मरले का और जो इससे जैसे जैसे दूर जाते जाएंगे 60-65 में हो जाएगे जैसे 600 नमबर है 641-42 वने नमबर है तो वहां पे तक्रीबन 60-65 के दर्मियान होगा इसी ज़रा यहां पे मैक्सिमम जो है रेट हो 80 लाग है मतलब 47-48 लाग से शुरू होता है और बजातर 80 लाग तक जाता है यहां पे अंडरग्राउंड है अंडरग्राउंड एलेक्ट्रिसिटी है ऐन ब्लॉक में यह सामने इसका जगह जो छोड़ी गई है गहरी जगह यह इसके मेन पार्क की है यहां पे इसके एन ब्लॉक का काफि बड़ा पार्क बनेगा ये फेसिंग पार्क घर है ये वाला ये राइट साइट पे सारा ये पार्क की जगा छोड़े गई है ये इसका 50 फिट रोड है यहां से हम सिदह जाएंगे तो हम में बुलिवार्ड पे आजाएंगे जो दो नमबर गेट से गेट नमबर दो से एंटर होता है ये वाला यहां से हम राइट हो जाएंगे तो हमारे लेफ्ट साइट पे ये सारा P ब्लॉक है P for Pakistan और राइट साइट पे N ब्लॉक है ये लेफ्ट साइट पे जो बिल्डिंग बन रही है ये अलफ़ते स्टोर बन रही है यहां पे ये सामने गेट नमबर दो आगिया है ये सामने जो है ये लेफ्ट साइट पे सारा इसका N ब्लॉक का कमर्शिल है और राइट साइट पे P ब्लॉक का कमर्शिल है ये बिल्डिंग जो बन रही है ये अलफ़ते की बिल्डिंग है ये सामने ये इसका 50 फिट रोड आ गया P ब्लॉक का यहां पे P ब्लॉक में लेफ्ट साइट पे आट मर्ला की कटिंग है यहां पे ज़्यदा तर पांच मर्ला की कटिंग है और चंद एक आट मर्ला और दस मर्ला के प्लॉट्स हैं यह सामने राइट साइट सारा कमर्शिल अरिया और ये लेफ्ट साइट पे रिजीदेंशल प्लॉट्स है यह पार्क की जगा छोड़ी गई है यह लेफ्ट साइट पे P ब्लॉक के प्लॉट्स हैं यहां पे 26 नमबर प्लॉट है इसकी डिमांड 73 लाग है 73 लाग है यहां पे इस एडिया में कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुकी है बस यहां पे गैस आने की देर है उसके बस काफी तिल से अबादी हो जाएगी यह इसका पार्क है पी बलॉक का और यह इसका ओवर हीड वाटर टैंक आ गया कफी खुश्यक्सम्द बलॉक है पी बलॉक पी बलॉक सबसे अच्छा बलॉक है इसमें पलाट जो है यह रोड लेवल है अलब गहरे पलाट नहीं है यहां पे यह इसका 50 फिट रोड है यह सामने अगर हम बायर निकलेंगे तो यह खाबाने मीन वाला रोड आयता है यह राइट साइट पर कमर्शिल एडिया है यह जो बिल्डिंग बनी हुई है और यह इसका सारा रेजिडेंशिल प्लाउट सागे है पांच मरला के है यहां पर पी ब्लॉग में जो पांच मरला है यह तक्रीबान 55 लाग से लेकर 75 लाग तक जाता है 75 असी लाग तक जाता है अगर 50 फिट रोड पर होगा तो 80 लाग में होगा और अगर अच्छी लोकेशन पर होगा तो 65 से 70 के दर्मियान होगा यह राइट साइड पर जो बांटरी नजर आ रहे है यह ती आईपी फेस्टू की बांटरी है ती आईपी सुसाइटी की बांटरी है इस बांटरी पर प्लॉट है 159 नंबर यह 72 लेक दिमांड करता है यहां पे लेफ्ट साइड पे प्लॉट्स जो है इस गली में जो वर्थ है यह तक्रीबन सतर लाग के आसपास है जैसे यहां पे राइट साइड पे एक प्लॉट है इसकी डिमांड है सेम्टी वन लैक और तक्रीबन सतर में यह सतर लाग में यह फाइनल होता है तो यह काफी खुबसुरत एरिया है पी ब्लॉट यहां पे मैं अब अवराल बता देता हूं MNP में जो रेट है यह तक्रीबन 47-47 लाग से लेकर 70-80 लाग तक जाते है यहां पे एक मर्शल प्लॉट जो है आठ मर लेके यह तक्रीबन सारे 4 क्रोड से 5 क्रोड तक है और 4 मर लग मर्शल तक्रीबन 7-2 क्रोड से 7-3,5 क्रोड तक है तो यह इसका एक मेरा इंट्रोलक्शन दे दिया है इसमें गैस जल्द आने वाली है जैसे ही इसमें गैस आजाएगी यहां पे प्राइसिज 3-4 लाग रपया बढ़ जाएंगी अंडरग्राउंड लेक्रिसिटी होने की वियां से यह एरिया ज्यादा बेहतर है इन्वेस्मेंट के लिए भी यह काफी अच्छा एरिया है और रहाइश के लिए भी काफी अच्छा एरिया है यह यह गेट नमबर 2 आ गया है यहां से हम बाहर निकल जाएंगे वीडियो को लाइक कर दें और शेर कर दें चैनल को सबस्क्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें अल्ला हाफिस